Hello Everyone, I attend Trader Family में आपका बहुत बहुत स्वागत है तो इस वीडियो में एक काफी अच्छी निउज निकल के आ रही है इंडिया के लिए बहुत अच्छी निउज है SGX Nifty जिसको आप हर रात में तांका जाकी करते हो और मार्केट ओपन होने से पहले भी करते हो कि किस प्रकार का मार्केट ओपन होने वाला है तो ये SGX Nifty अब बंद हो जाएगा तो क्या होगा बंद हो जाएगा तो आपके लिए सही खबर नहीं है क्योंकि आप देखनी पाओगे नहीं अब SGX Nifty है उसकी जगें इंडिया के अंदर ही SGX Connect के नाम से एक जो है वो बनने वाला है क्या प्रोसेस है, क्या ये सई चीज है नहीं है, पूरी जानकारी वीडियो के अंदर बनने मिलने वाली है कब से शुरू होने वाला है, वो भी जानकारी वीडियो में होने वाली है तो बहुत important वीडियो है, वीडियो को skip नहीं करना है चैनल को subscribe कर लेना है और टेलिग्राम जो चैलन का लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दिया गया है उसको भी जाकर करके आप जोइन कर लेना है तो अब चलते हैं जो न्यूज है उसके उपर तो जो SGX Nifty है अभी क्या है सिंगापूर के अंदर अपने Nifty का एक डेरिवेटिव एक तरीके से सिंगापूर के अंदर लिस्टेड है और वहाँ पे ट्रेडिंग होती है अब क्या होगा कि सिंगापूर के अंदर जो Nifty listed है SDX Nifty के नाम से उसको क्या कर दिया जाएगा इंडिया के अंदर ही Gift City के अंदर transfer किया जा रहा है और जो SDX Nifty है वहाँ से बंद कर दिया जाएगा और पूरा उसका transactions हैं सारे settlement है वो इंडिया के अंदर Gift City Gift City आप जानते हो गुजरात को बोला जाता है और वहाँ पे shift होने वाले हैं कब होने वाले हैं तीन जुलाई से Gift City के अंदर पूरा कारोबार है SDX Nifty का वो यहाँ पे गुजरात के अंदर Gift City में transfer हो जाएगा 30 जुन को SDX Nifty जो नाम से चल रहा है उसके अंदर trading suspend हो जाएगी यानि कि SDX Nifty के अंदर आप काम नहीं कर पाऊगे ना उसको track कर पाऊगे और 3 जुलाई से यानि वीकेंड खतम होने माला है ये वीकेंड चलेगा 30 जुन को और 3 जुलाई से यहाँ पर market open होगा तो यहाँ पर इंडिया के अंदर जो SDX Nifty है उसको बोला जाएगा SDX Connect है उसके नाम से जाना जाएगा और SDX Connect के जो आप search करोगे तो उसके अंदर जो SDX Nifty जो चल रहा था उसी के इसाब से सारी चीज़े उसके अंदर SDX Connect है वहाँ पर दिखेंगी उसी के इसाब से काम होने वाला है SDX Nifty अब चल रहा है वैसे ही SDX Connect होगा ठीक है अब मैं बता देता हूँ सिंगापूर से पूरी लिक्विडिटी है वो भी भारत में ही आएगी इससे क्या होगा कि अभी तक जो पैसे लगते थे वो सिंगापूर के stock exchange पे जाते थे ठीक है जो transaction charge थे वो वहाँ के stock exchange को profit होते थे सारी चीजी पैसा था वो सिंगापूर के अंदर जितना भी पैसा आता था जो लोग SDX Nifty के अंदर trade करते थे वो सिंगापूर के अंदर जाता था अब अगर ये जो SDX Nifty है वो SDX Connect बना दिया गया है ये इंडिया के अंदर shift हो गया और इंडिया के अंदर ये किस के अंडर होगा और उसी के अंडर में NSE, IFSC के साथ में SGX Connect को जोड दिया गया है तो अब जितनी भी liquidity है भारत के अंदर आने वाली है सारा पैसा जो SGX Nifty के अंदर लगता था भारत के अंदर आने वाला है और US Dollar जो लगते थे Nifty के derivative contract में वो भी यहां पे NSE, IFSC पे ही होंगे हैं तो अब मैं बता देता हूँ कि जो SGX Nifty है उसकी positions हैं मान लो आपके पास यहां पे 30 zone से पहले तक हैं या 30 zone को हैं तो अगर आप नहीं बेशते हो तो आपको same position है वो SGX Connect के अंदर मिल जाएंगी कहीं नहीं जाने वाली और अगर आप पहले इसको square up कर लेते हो तो कोई problem नह हो जाएगा लेकिन अगर नहीं कर पाते हो settlement नहीं होता है तो वो SGX Connect है इंडिया वाला उसके अंदर automatically 1 to 1 के ratio में जितना वहां पे है आपके sales उतने ही इंडिया वाले SGX Connect में मिल जाएंगे कोई problem नहीं होने वाली है पूरी liquidity है वो NSE, IFSE, SGX के अंदर shift हो जाएगी जो SGX Connect के नाम से जाने जाएगा तो NSE जो है यानि इंडिया का जो exchange है उसको ही यहाँ पे transaction charges का भी यहाँ पे फाइदा होने वाला है और जो liquidity है वो भी इंडिया के अंदर आने वाली है आपको मैं बता दूँ, SGX Nifty के अंदर trading volume काफी जादा है यहाँ पे आप देख सकते हो, November से में अप्रेल तक का current data है वो यहाँ पे आपको सो कर रहा हूँ, 1.38 million फिर December में 658, जो के है वो है, January में 1.5 million तो ऐसे करके बहुत बड़े volumes हैं जो SGX Nifty के अंदर काम होता है तो बहुत बड़ी liquidity है, वो इंडिया में आने वाली है, liquidity इंडिया के अंदर और भी बड़ेगी, यह अपने जो exchange है, उनके लिए भी अच्छा है, तो अब आपको क्या करना है, आपको ध्यान रखना है कि 30 zone को SGX Nifty जो देखते थे उसको बंद करना है, और यहाँ पे 30 zone के बाद में, यानि कि 3 July से आपको क्या करना है, NSE, IFSC का एक यहाँ पे आपको दिखेगा, जो SGX Nifty का ही एक तरीके से उसी का रूप है, उसको बोला जाएगा SGX Connect, और उसको देखना है, सेम वैसे ही चार्ट पनेगा, जैसे SGX Nifty का है, या बनता है, सेम उसी टाइमिंग पे यह open होगा, और यह futures है, एक तरीकी का, Nifty का जो futures है, वो है SGX Connect, और इसको देखकर के आप अपनी जो trading position ह वो बनाना चाते हो, pre market में, या post market के इसाब से, जैसे market close हो जाता है, तो यह चलता रहता है, तो इसके अंदर सारी चीजे होती रहेंगी, तो यह इंडिया के लिए काफी अच्छी news है, आसा करता हूँ, यह जानकारी आपको पहले से पता नहीं होगी, नहीं पता थी, तो व इंट्राडे में और स्विंग ट्रेडिंग के लिए बहतनी सपोर्ट रेजिटर निकालने वाला कैलकुलेटर वो भी फ्री में चाहिए, चैनल को सस्क्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है, दोनों का स्क्रीन सोट लेकर के मेरे वार्टसप नंबर पे सेंड करना है, आपकी इमेल आईडि, आपका नाम और आपका कॉंट्रेक्ट नंबर भी यहापे सेंड करना है, साथ में टेलिग्राम चैनल को भी जोइन करना है, ताकि यह आपको मिल सके, अगर आपके पास डीमेट अकाउंट नहीं है, तो ओपन करने का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिय आ गया है, जाकर के अकाउंट ओपन कीजिए, अप स्टोक्स की हमारे पास सब ब्रोकिंग आईडि है, तो हमारे पास अप स्टोक्स में अकाउंट ओपन करते हो, ता आपका अकाउंट बिल्कुल फ्री में, और आपका AMC जो एन्वल मेंटेनेंस चार्ज है, वो भी है, तो आप किसी में भी आपका अकाउंट ओपन कर सकते हो, वीडियो को लाइक कर दीजे, चैनल को सस्क्राइब कर दीजे, मिलते हैं, थैंक्यू वरी मक्ट